आज मैं बात करूंगी गुरुवार के दिन तुलसी मैया को ये दो चीज़ें अर्पित करेंगे तो आपके घर में अन्न धन की कभी कमी नहीं होगी। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार गुरुवार का दिन भगवान श्री हरि विष्णु को समर्पित है और इस दिन उनके साथ साथ तुलसी का भी विधि विधान से पूजन किया जाता है। हिंदू धर्म में तुलसी को पूजनीय स्थान प्राप्त है और इसलिए आपने हर घर में तुलसी का पौधा जरूर देखा होगा। तुलसी का पौधा लगाने के साथ ही लोग नियमित रूप से इनका, इसका पूजन करते हैं और कहते हैं कि तुलसी का पूजन करने पर भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों को आशीर्वाद देते हैं। जिस घर में भगवान विष्णु और तुलसी का पूजन होता है वहाँ कभी भी अन्न दौलत व सुख समृद्धि की कमी नहीं होती। गुरुवार के दिन अगर आप तुलसी का एक विशेष उपाय अपनाएंगे तो धन लाभ के नए रास्ते खुलेंगे। तुलसी का उपाय धन प्राप्ति के लिए आपको गुरुवार के दिन तुलसी का ये विशेष उपाय अवश्य करना चाहिए। भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए गुरुवार के दिन स्नान के बाद तुलसी की जड़ को कच्चे दूध से सींचना चाहिए। इसका मतलब है कि तुलसी में कच्चा दूध चढ़ाना चाहिए। इसके बाद शाम के समय तुलसी के पौधे के पास घी का दीपक जलाना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से तुलसी मैया प्रसन्न होती हैं और तुलसी मैया को मां लक्ष्मी का ही रूप माना जाता है। इसलिए तुलसी, तुलसी को प्रसन्न करने से घर में मां लक्ष्मी का वास होता है, धन प्राप्ति का आशीर्वाद मिलता है। गुरुवार के दिन इन बातों को भी ध्यान में रखें। अगर आप गुरुवार का व्रत कर रहे हैं तो तुलसी पूजा करते समय ध्यान रखें कि पूजा के दौरान पीले रंग के वस्त्र धारण करें। इससे आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी। गुरुवार के दिन व्रत करने वाली महिलाओं को बाल नहीं धोने चाहिए और ना ही साबुन का इस्तेमाल करना चाहिए। इस दिन केले के पेड़ में जल चढ़ाने से आर्थिक तंगी दूर होती है और धन धान्य का लाभ होता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.